हेलो गाइस, मैं अमित कुमार, मैं अपने YouTube channel Hub Study Point पे मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। और यह समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए जो कि प्रारंभिक परीक्षा सामान्य हिंदी के लिए ये टेस्ट नंबर चार है जो कि dhyeya ias से संबंधित है। तो ये dhyeya ias का अगला अंक है जो कि टेस्ट नंबर फोर है और साठ प्रश्नों की हम लोग एक श्रृंखला देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। तो ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन एक कमल का पर्यायवाची नहीं है? तो कमल का पर्यायवाची कौन नहीं है? अब्ज, तामरस, शतदल या तापस। तापस यह कमल का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि यह मुनि का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? मुनि का। ठीक है, तो मुनि का पर्यायवाची तापस होता है ना, तप करने वाले। ठीक है, बाकी अब्ज, तामरस और शतदल यह सभी कमल के पर्यायवाची हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित पर्यायवाची विकल्पों में से कौन सा एक शुद्ध है? तो इनमें से कौन सा एक शुद्ध है यह पूछा जा रहा है। अनूढ़ा, बाला, कुमारिका। ठीक है, तो अनूढ़ा, बाला, कुमारिका ये सभी किसके हैं? कन्या के पर्यायवाची हैं। ठीक है, किसके पर्यायवाची हैं? ये सभी के सभी कन्या के पर्यायवाची हैं। तो पहला वाला तो सही है। ठीक है, मृगमद, मदलता, मृगनाभि। ठीक है, तो ये सभी जो है हिरण यानी कस्तूरी के प्राय पर्यायवाची हैं। ठीक है, तो कस्तूरी के पर्यायवाची हैं। कांतार, अटवी, कानन। तो कांतार का मतलब होता है जंगल यानी वन, तो ये वन यानी जंगल का पर्यायवाची है। तो यहाँ पे सभी सही हैं, यानी ठीक है ए बी सी तीनों सही हैं, क्योंकि तीनों जो है एक दूस एक दूसरे के ही पर्याय हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वर्ग का पर्यायवाची है? ठीक है, स्वर्ग का पर्यायवाची है, तो यहाँ पे द्यव, पावस, यामिनी और मरीचि। तो यहाँ पे जो द्यव है, द्यव यह स्वर्ग का ही पर्यायवाची है, यानी ए वाला ही हमारा आंसर सही हो जाएगा। बाकी यहाँ पे जो पावस, यामिनी, मरीच हैं, पावस, यामिनी और मरीच हैं, ये सभी जो है वर्षा या फिर आप कह सकते हैं किरण के पर्यायवाची हैं। ठीक है, किसके? किरण या फिर वर्षा के पर्यायवाची हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, खद्योत शब्द किसका पर्यायवाची है? तो खद्योत शब्द किसका पर्यायवाची है? तो खद्योत का मतलब होता है जुगनू। किसका पर्यायवाची है ये? जुगनू का। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म इसमें सही सुमेलित नहीं है? आभूषण टूम सही है, तोता पतंग, तो तोता पतंग ये बिल्कुल अलग है। ये जो है तोता जो है पतंग जो होता है ये पक्षी का होता है, किसका? पक्षी का, तोता का नहीं। तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तोता का जो पर्यायवाची होता है वह होता है कीर, सुआ, रक्ततुंड, रक्ततुंड, ठीक है। इसके अलावा दाडिम प्रिय, ये सभी जो है तोता के पर्यायवाची हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे झंडा का केतु सही है, आँख का अम्बक सही है। तो यहाँ कौन सा सुमेलित नहीं है? बी वाला सही सुमेलित नहीं है। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक तोता का पर्यायवाची नहीं है? तो अभी हमने बताया कि यहाँ पे तोता का जो पर्यायवाची तो रक्ततुंड भी है, दाडिम प्रिय भी हमने अभी बताया, ठीक है। सुख मतलब भी तोता ही होता है, सुख मतलब तोता। तो यहाँ पे जो झस है तो झस यह मछली का पर्यायवाची है, किसका? मछली का, ठीक है। तो ये मछली का पर्यायवाची है। तो यहाँ पे हमारा कौन सा पर्यायवाची नहीं है? डी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन चलते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेवन, पर्यायवाची की दृष्टि से एक वर्ग शुद्ध है। तो पर्यायवाची के दृष्टि से कौन सा वर्ग यहाँ पे शुद्ध है? तुरंग घोटक रविसुत, तुरंग घोटक रविसुत, जो तुरंग होता है, घोटक होता है, ये सभी जो है घोड़े के पर्यायवाची हैं। सभी किसके हैं? घोड़े के, मतलब पहला वाला तो ऑप्शन सही है। अच्छा, दूसरा मधवा शुक्र विधु, ठीक है, तो शुक्र और विधु ये एक जो है अलग अलग पर्यायवाची हैं। सुधाकर मृगांक धूसर, ये भी गलत है। सरिता आपगा तड़ाग, ठीक है, तो सरिता तड़ाग ये जो है एक ही पर्यायवाची, लेकिन आपगा जो है अलग है। तो यहाँ पर ए वाला हमारा आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि धोटक, तुरंग, घोटक और अविसुत यह तीनों के तीनों किसके पर्यायवाची हैं? घोड़े के पर्यायवाची हैं। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित पर्यायवाची युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? लक्ष्मण सौमित्र सही है, यमराज कृतांत सही है, ठीक है, नाव तरुणी, तो नाव का तरणी होना चाहिए था, तरुणी नहीं होना चाहिए था। नाव का पर्यायवाची यहाँ पे जो बनेगा वह क्या बनेगा? तरणी, ठीक है, क्या बनेगा? तरणी, ठीक है। तरुणी यह युवती का पर्यायवाची तो होता है, किसका? युवती का।
चले अगला क्वेश्चन, तो इस तरह से हमारा आंसर सी वाला हो जाएगा। सारंग शब्द किस एक का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, तो सारंग किस एक का पर्यायवाची नहीं, तो सारंग का मतलब होता है मोर, सारंग का मतलब मोर, तो मोर हो गया। बाकी सारंग का पर्यायवाची जो है चंद्रमा भी होता है, ठीक है, हिरन भी होता है, शेर नहीं होता है, ठीक है, शेर यहाँ पर नहीं होगा, तो ये यहाँ पे गलत हो जाएगा, तो डी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। चले, त्रियामा पर्यायवाची है, तो त्रियामा किसका पर्यायवाची होता है? रात का, ठीक है, त्रियामा किसका पर्यायवाची है? रात का, ठीक है। बाकी गंगा, पर्वत, समुद्र, ये सभी अलग अलग हैं। निम्नलिखित में से किस एक की वर्तनी अशुद्ध है? ठीक है, किस एक की वर्तनी यहाँ पर अशुद्ध है? जात्याभिमान सही लिखा हुआ है। स्वाव स्वावलंबन, तो स्वावलंबन नहीं होता, स्वावलंबन होता है। क्या होता है? स्वावलंबन, इसको ऐसे लिखा जाना चाहिए था, स्वावलंबन, ठीक है, तब ये सही होता है। यानी हमारा जो अशुद्ध है यह बी वाला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी विदेह व्यावहारिक सही लिखा है, तो हमारा आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? बी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो गया। चलिए अगला, निम्नलिखित में से कौन अशुद्ध वर्तनी, तो अशुद्ध वर्तनी आपको चयन करना है। यहाँ पर कंकड़ ठीक है, त्याज्य यह भी सही लिखा है, योगीवर, तो योगीवर यहाँ पे ये गलत लिखा है, यहाँ पे छोटी गी होना चाहिए था। कैसा होना चाहिए था? छोटी गी, यानी हमारा यही अशुद्ध है, यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। बाकी वाहिनी जो है सही लिखा हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य है, तो यहाँ पे कौन सा शुद्ध वाक्य है? ब्रिटिश साम्राज्य समाप्त हो गया, ठीक है, तो ब्रिटिश साम्राज्य समाप्त हो गया, तो ब्रिटिश साम्राज्य समाप्त हो गया, तो शुद्ध वाक्य का आपको यहाँ पे चयन करना है। तो ब्रिटिश साम्राज्य समाप्त हो गया, यहाँ पर समाप्त हो गया, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखें साम्राज्य में सा का आ का मात्रा नहीं है, तो इसलिए ये गलत है, ठीक है। तो अच्छा जो है आपको यहाँ पे मात्राएं भी ध्यान में देखना है। इस वर्ग में अधिक अच्छा लड़का, इस वर्ग में अधिक अच्छा लड़का कौन है? तो इस वर्ग में सबसे अच्छा, अधिक अच्छा नहीं होता है, सबसे अच्छा होना चाहिए। यहाँ क्या होना चाहिए था? सबसे अच्छा लड़का कौन है। अच्छा, उस पर भारी संकट आन पड़ा, ठीक है, तो उस पर भारी संकट आन पड़ा नहीं, आ आ गया है ना, उस पर सा भारी संकट आ पड़ा, ठीक है, तो यहाँ पे आन नहीं आ होना चाहिए था, तब ये सही हो जाता। अच्छा, प्रेम का मूल्य आंका नहीं जा सकता, बिल्कुल सही है, करेक्ट है, मात्रा में भी कहीं गलती नहीं है, तो डी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? ठीक है, तो वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का आपको यहाँ पे चयन करना है। हितेच्छु, सन्मुख, सोरी पीड़ा और ब्रिज भाषा, ठीक है, तो ब्रिज भाषा नहीं होता, ब्रज भाषा होता है। क्या होता है? ब्रज भाषा, तो ये तो गलत है। सोरी पीड़ा नहीं होता, सिरह पीड़ा होता है। क्या होता है? सिरह पीड़ा, ठीक है, इसको ऐसे लिखा होना चाहिए था, सिरह पीड़ा, ठीक है, तो ये इस तरह से लिखा जाएगा। और बाकी सन्मुख, सन्मुख यहाँ पे गलत लिखा हुआ, सन्मुख नहीं होता, सम्मुख होता है। क्या होता है? सम्मुख होता है, सम्मुख, ठीक है। बाकी यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला बिल्कुल सही लिखा है, इसमें कोई त्रुटि नहीं है। चले, एक शुद्ध वर्तनी का शब्द है, तो यहाँ पे शुद्ध वर्तनी वाला शुद्ध आप जो है आपको चयन करना है। अजमाइश, तो अजमाइश नहीं होती, आजमाइश होती है। क्या होती है? आजमाइश, आ का मात्रा होना चाहिए था। श्रुतिलिप, तो यहाँ पे श्रुतिलिपि ये गलत लिखा हुआ, श्रुतलिपि होता है। क्या होता है? श्रुत, यानी ई की मात्रा यहाँ पे नहीं होनी चाहिए थी, ये श्रुत जो लिप होती है ये ऐसे लिखा होना चाहिए था, श्रुत लिपि, ठीक है, तब ये सही होता। अच्छा, प्रतिष्ठा नहीं होता, प्रतिष्ठा होता है, यानी ठ होना चाहिए था, यहाँ पे ट लिखा है। अच्छा, मुमूर्षु ये बिल्कुल सही है, शुद्ध वर्ण ये इसमें कोई भी गलत नहीं है, तो डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वांगम्य, तो ये यहाँ पर वांगम्य जो लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है, ये इस तरह से नहीं होना चाहिए था, ठीक है, यहाँ पे ये वाला ये होना चाहिए था, है ना, तो ये सही गलत है। अंतर्धान, ठीक है, तो अंतर्ध्यान होना चाहिए था, अंतर्धान नहीं, ठीक है, ये गलत है। छिद्रान्वेषी, तो यहाँ पर फिर से एक बार देख लें, एक बार यहाँ पे फिर से चेक कर लेते हैं। वांगम्य, वांगम्य सही है, ये सही लिखा हुआ है, ये वाला नहीं होता। अंतर्धान भी सही था। छिद्रान्वेषी, छिद्रान्वेषी यह भी बिल्कुल सही है, इसमें भी कोई त्रुटि नहीं है, छोटी छी है, सही है। यानी यहाँ पे हमारा आंसर जो बनेगा वो डी वाला हो जाएगा, यानी सही विकल्प इसमें सही है। चलिए अगला क्वेश्चन, एक शुद्ध वाक्य है, बारात के साथ कानपुर की गायक गायकी आई थी, तो बारात के साथ कानपुर की गायिका आई थी, गायकी कानपुर आई थी है तो स्त्रीलिंग है, तो गायकी नहीं गायिका होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? गायिका होनी चाहिए, ठीक है, और कान गायकी, गायिका, गायकी, ठीक है, तो गायिका, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? गलत, तो ये इसको फिर से देख लो, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका क्या? गायिका, ये इस तरह से होना चाहिए था, ठीक। गलियों को चौड़ी करनी आवश्यक है, तो गलियों को चौड़ा, चौड़ी नहीं चौड़ा करना आवश्यक है, ठीक है, करनी नहीं करना। अधिकतर लोगों का यही विचार है, तो बिल्कुल सी वाला यहाँ पे आंसर क्या है, करेक्ट है। अभी ही वह यहाँ से गया है, तो अभी ही नहीं होना चाहिए, तो अभी वह यहाँ से गया है। चलिए अगला क्वेश्चन, तो हमारा आंसर इसका क्या हो गया, सी वाला जो शुद्ध वाक्य है। अब यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा एक अशुद्ध वाक्य है, तो आपको अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। पुस्तकों का प्राक्तन परिचयात्मक होता है, तो यहाँ पे अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। तो पुस्तकों का प्राक्तन परिचयात्मक होता है, तो यहाँ पे जो प्राक्तन है, ठीक है, तो प्राक्तन ऐसे नहीं लिखा जाता, प्राक्कथन होना चाहिए था, ठीक है, आधा का और फिर ये पूरा का, तब ये प्राक्कथन होना चाहिए था, इसलिए यहाँ पर ये क्या है, गलत है। और हमको अशुद्ध वाक्य का ही चयन करना है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पहला वाला ही सही हो जाएगा। बाकी और देख लेते हैं। एक माँ की दृष्टि में उसका बालक ही सबसे सुंदर होता है, बिल्कुल सही लिखा है। भगत सिंह गुदड़ी के लाल थे, यह भी सही लिखा हुआ है, मात्रा में भी कहीं गलती नहीं है। मैं दर्शन करने आया था, यह भी सही है। चले अगले में फिर अशुद्ध वाक्य को आपको यहाँ पे फिर से चयन करना है। मैं अनेकों बार दिल्ली गया हूँ, मैं अनेकों बार दिल्ली गया हूँ, ठीक है, तो अशुद्ध वाक्य, तो अनेकों शब्द नहीं होता है, अनेकों कोई शब्द नहीं होता है, अनेकों के जगह क्या होना चाहिए यहाँ पे, अनेक होना चाहिए। मैं अनेक बार दिल्ली गया हूँ, ठीक है, तब ये सही हो जाता, यानी ए वाले में ही अशुद्ध है, तो यही हमारा अशुद्ध वाक्य हो गया। बाकी यहाँ पे खबर सुनकर मैं विस्मित हो गया, सही है। पहले आप लोग अपनी अपनी कविताएं सुनाइए, ये भी सही है। मौर्य काल में लोग सुखी थे, यह भी सही लिखा हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तो क्वेश्चन नंबर बीस, शुद्ध वाक्य का आपको यहाँ पे चयन करना है, कौन सा इसमें शुद्ध वाक्य है। बैंकों का देखिए, तो यहाँ पे मात्रा में गलती है, साप्ताहिक नहीं होता है, साप्ताहिक होता है। क्या होता है, साप्ताहिक, ठीक है, तो इसके मात्रा में गलत है, ठीक है, तो बैंकों का साप्ताहिक अवकाश रहता है, ठीक है, तो ये पहला वाला जो सेंटेंस है वह गलत है। <clears throat> मुझे मेरे घर जाना है, तो मुझे मेरे घर जाना है, तो मुझे घर जाना होना चाहिए, मेरे घर नहीं, ठीक है, मुझे घर जाना है, ठीक है, तो इसलिए ये गलत है। हवन सामग्री जल गई, ठीक है, तो हवन सामग्री जल गई मतलब इसमें कोई त्रुटि नहीं है, बिल्कुल सही है। इतने में हल्की सी हवा का झोंका आ गया, इतने में हवा का हल्के हवा, ठीक है, हवा का हल्की सी हवा का नहीं, हवा का हल्का सा झोंका आ गया, हल्का झोंका आ गया, ठीक है, तो ये भी गलत है। तो शुद्ध वाक्य यहाँ पे हमारा कौन सा हो जाएगा, सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, प्रतिकृत शब्द हेतु उपयुक्त वाक्यांश है।
तो प्रतिकृत का मतलब हो गया जिसका बदला दिया जा चुका हो, तो जिसका बदला दिया जा चुका हो उसे हम प्रतिकृत कहते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं? प्रतिकृत कहा जाता है। चलें अगला क्वेश्चन, निरंतर ऊंचे उठने की इच्छा वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो निरंतर ऊंचे उठने के लिए हम बोलते हैं उदीसा। क्या बोलते हैं? उदीसा, यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? ए वाला यहाँ पर हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बाकी यहाँ पे जो उच्च उच्छ्वास है, उच्छ्वास का मतलब होता है ऊपर आने वाला श्वास। उच्छ्वास का मतलब जब सांस आप क्या करते हैं, निक, सांस जो है जब बाहर निकालते हैं तो बोलते हैं क्या? उच्छ्वास, है ना। और ऊपर की ओर जाने वाला ऊर्ध्वगामी होता है। ऊपर की ओर जाने वाले को हम क्या बोलते हैं? ऊर्ध्वगामी। ठीक है, ऊपर की ओर जाने वाले को। और उदंत का मतलब होता है जिसके दांत न जमे हो। ठीक है, जिसके दांत न जमे हो उसको क्या कहा जाता है? उदंत। चले अगला क्वेश्चन, क्षितिज शब्द के लिए उपयुक्त वाक्य खंड है। तो क्षितिज शब्द के लिए उपयुक्त वाक्य खंड है तो जहाँ पृथ्वी और आकाश मिले दिखें। ठीक है, तो बिल्कुल जहाँ पृथ्वी और आकाश ऐसा लगता है कि जैसे आकाश और पृथ्वी जहाँ पे मिले दिखे, तो बिल्कुल इसी को हम कहते हैं क्षितिज। ठीक है, क्षितिज यानी फैला हुआ। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक बेमेल है? तो कौन सा एक यहाँ पर बेमेल है? इंद्र का सफ़ेद हाथी ऐरावत, बिल्कुल सही है, इंद्र का जो सफ़ेद हाथी है उसको ऐरावत कहा जाता है। जो आकाश में चलता हो, ठीक है, जो आकाश में चलता हो उसे खेचर कहा जाता है, यह भी सही है। जो आँखों से संबंधित हो चाक्षुष, यह भी आपका सही है। और ऐसा अकाल जिसमें भिक्षा मिलना कठिन हो, ऐसा अकाल जिसमें भिक्षा मिलना कठिन हो उसे हम बोलते हैं दुर्भिक्ष। क्या बोलते हैं? दुर्भिक्ष कहा जाता है। ठीक है, दुर्भिक्ष कहा जाता है। जब अकाल के समय भिक्षा न मिले तो उसे दुर्भिक्ष कहा जाता है। ठीक है, दर्दिन नहीं। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? तो हमारा आंसर बेमेल कौन है? डी वाला। तो डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, जिसे अधिक बकवास करना न आता हो, तो जिसे अधिक बकवास न करना आता हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे एक शब्द बोलेंगे अप्रगल्भ। क्या बोलेंगे? अप्रगल्भ। अप्रगल्भ का मतलब होता है जिसे अधिक बकवास करना न आता हो। ठीक है, मूक का मतलब जो बिल्कुल भी बो, बोलता ना हो। ठीक है, अथक्य का मतलब भाई जो कथन न कहता हो। चले अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, we विपत्नीक शब्द हेतु उपयुक्त वाक्यांश है। ठीक है, तो विपत्नीक का मतलब होता है जिस पुरुष की पत्नी साथ न हो। तो जिस पुरुष की पत्नी साथ न हो उसे हम क्या बोलते हैं? विपत्नीक। विपत्नी का मतलब जिस पुरुष की पत्नी साथ न हो, ठीक है, उसे हम बोलेंगे विपत्नीक। और यहाँ पर जिस पुरुष की पत्नी न हो उसे बोलेंगे अपत्नीक।
क्या बोलेंगे? अपत्नीक, जिसकी, जिस पुरुष की पत्नी न हो। किसी, किसी के वियोग में दुखी व्यक्ति, उसे हम बोलते हैं वियोगी। क्या बोलेंगे? वियोगी। तो वियोगी का मतलब क्या हो गया कि किसी के वियोग में दुखी व्यक्ति। जिसकी पत्नी मर गई हो उसे हम बोलते हैं विधुर। जिसकी पत्नी मर गई हो उसे क्या कहा जाता है? विधुर कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, जिसे हानि या अनर्थ का डर न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द, ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं निरापद। क्या बोलते हैं? निरापद कहा जाता है। जिसे हानि या अनर्थ का बिल्कुल भी डर न हो, निरापद, ठीक है। जिसे कोई रोक न सके वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो जिसे कोई रोक न सके उसे हम बोलते हैं अप्रतिहित, अप्रतिहत। अप्रतिहत का मतलब जिसे रो, कोई रोक न सके या जिसे रोका न जा सके, ठीक है। और यहाँ पे जो शाश्वत है, जो हमेशा रहने वाला हो, जो क्या हो, हमेशा रहने वाला हो, ठीक है। तो जो हमेशा रहने वाला हो उसे हम क्या बोलते हैं? शाश्वत कहा जाता है। और अनवरत का मतलब होता है जो लगातार होता है, जो लगातार होता है, ठीक है, जो लगातार होता रहे या होता है, जो लगातार होता है उसे हम क्या बोलते हैं? अनवरत। और आजीवक का मतलब यह आजीवक जो है एक क्या है? संप्रदाय है। क्या है? एक संप्रदाय, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, हरावल किस वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द है? तो हरावल किस वाक्यांश के लिए एक सही उपयुक्त शब्द है? तो यहाँ पे सेन, हरावल का मतलब होता है सेना का वह भाग जो सबसे आगे रहता है, ये पहले भी मैंने आपको बता चुका हूँ। तो हरावल का मतलब सेना का वह भाग जो सबसे आगे रहता है उसे हम क्या बोलते हैं? हरावल कहते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक बेमेल है? बेमेल मतलब कौन सा सही इसमें नहीं है, यह आपको चूज करना है। तो जिसे वेतन न मिलता हो उसे हम क्या बोलते हैं? अवैतनिक, बिल्कुल सही है, उसे अवैतनिक कहा जाता है। बाएं हाथ से काम करने वाला सव्यसाची बिल्कुल सही है। जो शोक करने योग्य न हो अशोक, तो अशोक नहीं होता, यहाँ पे ये गलत है। जो शोक करने योग्य न हो उसे हम बोलते हैं अशोक्य। क्या बोलते हैं? अशोक्य कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाएगा? अशोक्य कहा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। और जो अवैध संतान हो उसे जारज कहा जाता है, ध्यान में रखें, जो अवैध संतान हो उसे क्या कहा जाता है? जारज। निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा शब्द यहाँ पे सही सुमेलित नहीं है? संगठन, संगठन, विसरण, तो संगठन का विसरण नहीं होता, प्रसरण का यहाँ पे संकुचन का विसरण होना चाहिए था, संगठन का बल्कि यहाँ हो जाएगा विघटन। क्या हो जाएगा? विघटन। इसका सही विलोम क्या होगा? विघटन। तो संगठन का विघटन, तो यहाँ पे हमारा यही आंसर सही हो जाएगा क्योंकि ये सही सुमेलित नहीं है। स्पर्धा का सहयोग सही है, शालीन का धृष्ट सही है, नख का सिख यह भी सही है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू ये रहा आपके सामने।
अर्जित का विलोम शब्द है, तो अर्जित का विलोम होता है अनर्जित। अर्जित का विलोम शब्द क्या होता है? अनर्जित, ठीक है। अर्जित का यहाँ पे विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अनर्जित, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक व्ययन भी दिया है, ठीक है। तो व्ययन जो शब्द होता है ये अर्जन का होता है। अर्जन का विलोम क्या होता है? व्ययन, ठीक है। तो यहाँ पे ये ध्यान में रखना है आपको। चलो, आविर्भाव का विलोम है, ठीक है, आविर्भाव का विलोम शब्द है, तो आविर्भाव का विलोम तिरोभाव अवसान दोनों होते हैं, यानी यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित विलोम युग्मों में से कौन सा एक बेमेल है, यानी कौन सा इसमें सही नहीं है, यह आपको चयन करना है। तो यहाँ पे गौड़ का लघु बिल्कुल सही है, गौड़ का लघु, ठीक है। कौन सा एक बेमेल है, ठीक है, बेमेल है थर्टी फोर का यहाँ पे जो होगा, गौड़ का मतलब का विलोम क्या होता है? मुख्य होता है, ठीक है। गौड़ का विलोम क्या होता है? मुख्य होता है। तो यहाँ पे हमको लगता है यहाँ पे गलत लिखा है, कौन सा एक बेमेल है। अच्छा, और ऑप्शन देख लेते हैं पहले। तो गौड़ का लघु, घटक का समुदाय, ध्वंस का सृजन, ध्वंस का सृजन। तो यहाँ पर बेमेल नहीं लिखना चाहिए था। यहाँ पे कौन सा एक सही है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन सही है, बाकी तो सब गलत हैं, ठीक है, बाकी तो जो हैं। अच्छा, यहाँ पे फिर से ध्यान में रखें, यहाँ पर जो विलोम है, विलोम शब्द पूछा, यहाँ पे बड़े ध्यान से देखिएगा। गौड़ का लघु गलत लिखा हुआ है, गौड़ का क्या होता है? मुख्य होता है, ये सही लिखा हुआ है। अच्छा, घटक का समुदाय यह भी गलत है, घटक का समुदाय नहीं होता है, ठीक है। और ध्वंस का सृजन, ठीक है, यह भी इसका विलोम शब्द गलत लिखा हुआ है। तो इसमें जो सबसे जो बेमेल है, बेमेल का मतलब जो इसमें तो सब गलत है, बाकी यही सही है, तो यही हमारा बेमेल है, यानी बी वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। विनत का विलोम है, तो विनत का विलोम शब्द हो जाएगा यहाँ पर उद्धत। क्या हो जाएगा? उद्धत। विलोम क्या हो जाएगा? तो विनत का विलोम उद्धत हो जाएगा। चलिए चलिए, निम्नलिखित विलोम युग्मों में से कौन सा एक त्रुटिपूर्ण है? तो कौन सा इसमें एक त्रुटिपूर्ण है? अनुराग, ठीक है, तो विलोम शब्द है यहाँ पे कौन सा त्रुटिपूर्ण है? अनुराग, द्वेष, तो अनुराग का विराग होता है, द्वेष नहीं होता। क्या होता है? विराग, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा, यानी त्रुटिपूर्ण हमारा पहला वाला ही ऑप्शन हो जाएगा। संकीर्ण का विस्तीर्ण सही है, आकलन का विकलन भी सही है, अमित का अपरिमित यह भी सही है। निम्नलिखित में से कौन एक कंजूस का विलोम नहीं है? ठीक है, तो कौन सा कंजूस का विलोम नहीं है? तो साह खर्च, ठीक है, कंजूस का विलोम साह खर्च, ठीक ठीक है, साह खर्च, मुक्त हस्त, उदार और कृपण।
ठीक है, तो शाह खर्च, मुक्त उदार, ये तीनों ही जो है कंजूस के क्या है, विलोम हैं। ठीक है, शाह खर्च का मतलब बहुत खर्चा करना, मुक्त हस्त मतलब बहुत, ठीक है, उदार भी जो है, लेकिन कृपण जो है कंजूस का विलोम नहीं है, बल्कि कृपण जो है कंजूस का पर्याय है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, डी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निस्तब्ध शब्द का सही विलोम है। तो निस्तब्ध शब्द का यहाँ पे सही विलोम हो जाएगा झंकृत, विस्तब्ध, माधुर्य, इनमें से कोई नहीं, तो झंकृत हो जाएगा। निस्तब्ध का विलोम क्या हो जाएगा, झंकृत। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, उज्ज्वल का विलोम होगा। ठीक है, तो उज्ज्वल का यहाँ पे कौन सा विलोम शब्द हो जाएगा, तो उज्ज्वल का धूमिल, उज्ज्वल का धूमिल हो जाएगा, यानी बी वाला आंसर सही हो जाएगा। श्वेत का मतलब तो श्वेत हो गया, निश्चल, म्लान, ये शब्द नहीं होंगे। ठीक है, श्वेत का क्या होता है, और श्वेत का अगर देखा जाए तो इसका विलोम होगा श्याम, श्याम मतलब काला, श्वेत मतलब सफ़ेद। ठीक है, और प्रफुल्ल का मलान होता है, किसका, प्रफुल्ल का, प्रफुल्ल का क्या होता है, मलान होता है विलोम। चले, क्षुद्र का सही विलोम शब्द शब्द है। तो क्षुद्र का सही विलोम शब्द यहाँ पे हो जाएगा विराट। क्षुद्र का मतलब छोटा, क्षुद्र मतलब बहुत छोटा, ठीक है, तो विराट, विशाल, महान सभी हो जाएगा, तो उपरोक्त सभी डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। कौन सा एक तत्सम शब्द है, तो इसमें से कौन सा एक तत्सम शब्द है, कल, खेती, कथानिका, गुफा, तो बाकी ये सभी तद्भव हैं, कथानिका जो है एक क्या है आपका, तत्सम है। निम्नलिखित जमाता किसका तत्सम शब्द है, ठीक है, तो जमाता जो है जनेऊ का तत्सम शब्द है, किसका, जनेऊ का। जनेऊ का जो है तत् तत्सम क्या होता है, जमाता होता है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें कहाँ यहाँ पे जो कथानिका, कथानिका तो यहाँ पे जो कथानिका दिया था तो ये सी वाला ऑप्शन था। अच्छा, 42 वाले में जमाता का क्या, जमाता, अरे तो यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, फिर से इसको देख लें। तो निम्नलिखित में जमाता का जो तत्सम है वो जमाता का दमाद होता है, क्या होता है, दमाद होता है, जनेऊ नहीं। ठीक है, चलिए नीचे दिए गए तत्सम तद्भव शब्द युग्मों में से कौन से सही हैं। ठीक है, तो नीचे दिए गए तत्सम तद्भव, पहले ध्यान में रखना है, पहले तत्सम फिर तद्भव शब्द में से कौन सा युग्म सही है।
तो जम यम, ठीक है, तो जम यम, तो जम और यम ये यहाँ पे गलत है, ठीक है। जंत्र यंत्र यह भी गलत है। लोहा लौह, ठीक है, यह भी गलत है। वंश बांस, तो ये सही है, यानी यहाँ पे हमारा आंसर जो हो जाएगा वह 43 का डी हो जाएगा, डी वाला सही युग्म है, बाकी सभी अशुद्ध हैं, ठीक है। तद्भव तत्सम युग्मों में से कौन सा एक बेमेल है, कौन सा यहाँ पर बेमेल है, ठीक है, यानी सही नहीं है, ठीक है। धूल का धूली, ठीक है, धूल का धूली, ठीक है। पड़ोसी प्रतिवेशी सही है। शर्करा शक्कर, ठीक है, तो शर्करा और शर्करा, ये जो शर्करा शब्द है ये तत्सम है, ये क्या है, तत्सम है। और शक्कर क्या है, ये तद्भव है आपका, ये क्या है, तद्भव है। तो दिया क्या है, पहले तद्भव होना चाहिए फिर तत्सम, यहाँ उल्टा हो गया है, यानी यही हमारा बेमेल हो जाएगा। बाकी जामुन का जम्बू होता है, ये सही है। निम्नलिखित में से कौन एक पहला का तत्सम होगा, ठीक है, तो पहला का तत्सम, तो यहाँ पे पहला का तत्सम प्रथिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्रथिल। चले क्वेश्चन नंबर 46 ये रहा आपके सामने। नृत्य किसका तत्सम रूप है, नृत्य, ठीक है, तो नृत्य किसका तत्सम रूप है, नाती का, किसका है, नाती का। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द नहीं है, तो तत्सम शब्द कौन सा नहीं है, साई, साई जो है तत्सम शब्द नहीं है, बाकी विक्षोभ, सिद्ध और मेघ ये सभी तत्सम हैं। निम्नलिखित शब्दों में से कौन एक तद्भव है, तो महिष ये आपका तत्सम है, तो मतलब ये नहीं है, हमको तद्भव ढूंढना है। श्रृंग भी आपका तत्सम है, ये भी नहीं है। सूकर भी तत्सम है, बस केवल यहाँ पे रुख जो है, क्योंकि रुख का क्या होता है, रुक्ष होता है, रुख का जो तत्सम बनता है वह रुक्ष, रुख, अच्छा रुख है, रुख का क्या बनता है, वृक्ष बनता है, क्या बनता है, वृक्ष। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में एक तद्भव शब्द नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे तद्भव शब्द नहीं, तो तद्भव नहीं है, ठीक है। रीस, साकल, बौर, तो यहाँ पे जो लटन शब्द दिया हुआ है, ठीक है, लटन एक तत्सम शब्द है और लटन का तद्भव जो बनता है वह लटकना बनता है, क्या बनता है, लटकना, ठीक है। और रीस जो है यहाँ पे तद्भव है, सांकल, बौर ये सभी तद्भव है। चलिए अगला क्वेश्चन, आर्द्रक निम्नलिखित में से किसका तत्सम है, ठीक है, तो आर्द्रक निम्नलिखित में से किसका तत्सम है, तो ये अदरक का है, किसका है, अदरक का। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक विशेष विशेषण युग्म नहीं है, ठीक है, तो विशेष विशेषण युग्म नहीं है। पथ, पाथेय, तो पथ पाथेय, बिल्कुल पथ जो हो जाएगा विशेष हो जाएगा और पाथेय क्या हो जाएगा, विशेषण है, सही है। फेन फेनिल यह भी सही है। विरोध विरुद्ध यह भी सही है। हार्दिक हृदय, तो हार्दिक हृदय नहीं, यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर यह जो है विशेष विशेषण नहीं है। ठीक है, तो ये युग्म गलत हो जाएगा क्योंकि यह विशेष विशेषण नहीं बल्कि विशेषण विषय उल्टा लिखा हुआ है। ठीक है, इसको क्या होना चाहिए था, पहले हृदय होना चाहिए था फिर हार्दिक होना चाहिए था, तब ये सही हो जाता, उल्टा लिखा हुआ है। ठीक है, तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, डी वाला यहाँ पे आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक विशेषण शब्द है? ठीक है, विशेषण शब्द है आग्नेय, ओज, जुदाई, संश्लेषण। तो यहाँ पे जो आग्नेय है ये हमारा क्या है, विशेषण शब्द है। ठीक है, आग्नेय क्या है, विशेषण शब्द है। आग्नेय का जो विशेष बनता है वह किसका है, अग्नि का। अग्नि विशेष शब्द है और उसका विशेषण क्या बनता है, आग्नेय बनता है। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में किस एक में प्रविशेषण का प्रयोग किया गया है? ठीक है, कमला अति सुंदर लड़की है। तो प्रविशेषण का मतलब क्या होता है कि जो कुछ विशेषण के भी विशेषता, मतलब विशेषण की विशेषता बताए उसे हम बोलते हैं प्रविशेषण। ठीक है, तो एक लड़की है, यानी कमला जो है अति सुंदर लड़की है, तो कमला जो है कैसी लड़की है, सुंदर। तो सुंदर क्या है, विशेषण है। और विशेषण की भी अति जो शब्द है, अति जो शब्द है यह सुंदर की भी विशेषता बताता है कि कैसी है, बहुत ज़्यादा सुंदर है। ठीक है, राम चंचल लड़का, इसमें केवल विशेषण है इसमें। ठीक है, आ, लाल घोड़ा दौड़ रहा है, ठीक है, तो लाल क्या है, आपका विशेषण शब्द है। ठीक है, तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, ए वाला केवल आंसर हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग चलते हैं 54। विशेष विशेषण युग्मों में से कौन सा एक बेमेल है, कौन सा यहाँ पर सही नहीं है? झंकार झंकृत सही है, बिलगाव बिलग यह भी सही है, रुद्र का रौद्र यह भी सही है, मुख का माथुर, तो मुख का माथुर नहीं होता, मुख का मौखिक होता है। क्या होता है, मौखिक, मौखिक होता तब यहाँ पे सही हो जाता माथुर की जगह, यानी हमारा डी वाला ही आंसर जो है बेमेल है। चलिए अगला क्वेश्चन, एक विशेषण पद है, तो यहाँ पर विशेषण अधिक्रमण विशेष्य है नहीं है, कर्म भी विशेष है, ऋषि भी विशेष है, दानव, दानव जो है विशेषता बताता है, यानी डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा, यानी यहाँ पर जो विशेषण है वह दानव है। चलिए अगला क्वेश्चन, पाव भर, शेर भर, मन भर इत्यादि किस प्रकार के विशेषण हैं? ठीक है, तो पाव भर, शेर भर, मन भर, तो ये परिमाण बताता है, और परिमाण जब बताएगा तो परिमाणवाचक हो जाएगा, है ना। तो इसका कौन सा ए वाला आंसर हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 57, उस पागल आदमी को इतने पैसे किसने दिए, वाक्य में गुणवाचक विशेषण कौन सा है? ठीक है, तो गुणवाचक विशेषण इसमें पूछा जा रहा है कि उसमें कौन सा। ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर जो पागल शब्द है, ठीक है, पागल, पागल है, उस है, पैसे है और इतने हैं, तो उस पागल आदमी को, तो आदमी कैसा है, पागल है, यानी पागल एक क्या है, गुणवाचक विशेषता बता रहा है, तो यानी हमारा आंसर बी वाला हो जाएगा। गर्म पानी गर्मी पैदा करता है, इस वाक्य में कौन सा विशेष्य है? ठीक है, तो विशेष्य यहाँ पर, तो पानी कैसा है, यानी गर्म पानी है, गर्म क्या हो जाएगा, गर्म विशेषण हो जाएगा। और पानी कैसा है, गर्म है, यानी पानी की विशेषता, जिसकी विशेषता बताई जाएगी वही विशेष्य होगा। तो विशेषता पानी की बताई जा रही है, इसका मतलब विशेष्य कौन है, बी वाला ऑप्शन। ध्रुव के समान के लिए सही विशेषण शब्द है, तो ध्रुव के समान के लिए कहा जाता है अटल। क्या कहा जाता है, अटल कहा जाता है, यानी सी वाला हमारा आंसर हो जाएगा, ध्रुव के समान। चले, निम्नलिखित वाक्यों में से किस एक में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है? तो किस एक का विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ? तो गुलाब के फूल मुझे पसंद है, तो ठीक है, तो गुलाब के फूल मुझे पसंद है, ठीक है, तो फूल मुझे पसंद है, पसंद क्या होता है भाई, विशेषण होता है। राम ने रोटी खाकर और रोटी मांगी, ठीक है, तो राम ने रोटी खाकर और रोटी मांगी। काला घोड़ा तेज दौड़ता है, इसमें भी विशेषण। वह लड़का दूध बेच, दूध देकर चला गया, तो वह लड़का, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो आंसर हो जाएगा, ठीक है, राम ने रोटी खाकर और रोटी मांगी, ठीक है, तो वह वह लड़का दूध देकर चल चला गया, तो कौन लड़का, वह वह यानी संकेतवाचक हम कह सकते हैं, ठीक है। तो इस वाले में आप कमेंट करिए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। मुझे जो लगता है इसका आंसर बी होना चाहिए, ठीक है, इसका आंसर बी होना चाहिए। राम ने रोटी खाकर और रोटी मांगी, इसमें कोई विशेषण का प्रयोग नहीं किया गया है, पर इसमें dhyeya ias वालों ने यहाँ पर डी वाला ऑप्शन बनाया, तो इस पर आप कमेंट करिएगा कि यह कौन सा इसका आंसर सही होगा। तो मुझे जो लगता है वो बी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा, क्योंकि इसमें कहीं भी विशेषण शब्द का यूज, राम ने रोटी खाकर और रोटी मांगी, वह लड़का दूध देकर चला गया, ठीक है, लड़का दूध देकर चला गया, ठीक है, तो इस पर कमेंट करिएगा आप सभी लोग। चलें, तो ये रहा साठ क्वेश्चन की श्रृंखला जो कि dhyeya ias पर आधारित था। और चैनल को आप मेरे लगातार देखते रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।